अभिनंदन, स्वागत। आज इस वीडियो के माध्यम से कुछ लोगों का फरमाइश आया था कि गुरुजी ऐसी चीज़ बनाइए जिसको सुन करके हमारे बच्चे भटकाव से बचें, जो छोटे छोटे आयु के आठ दस वर्ष के बारह वर्ष के बच्चे बिगड़ने लगते हैं। ये वीडियो माता पिता के साथ साथ उन बच्चों के लिए भी है। आप उन्हें देखें, खुद देखें, उनको दिखाएं। बच्चों, आप लोगों को ध्यान देना है कि जब आप छोटे से नन्हे मुन्ने हो, आपको अपने ऐसे साथियों से दूर रहना है या ऐसे व्यक्तियों से, चाहे वो बड़ा हो बूढ़ा हो। कभी-कभी बच्चों ऐसा होता है कि आप अपने साथियों के साथ खेलते हैं, है ना, कोई भी खेल खेलते हैं, वहाँ कोई बड़ा होता नहीं है, माता-पिता होते नहीं हैं, और तुम अकेले में क्या करते हो पता है, एक बैड टच करते हो। बैड टच का अर्थ होता है और गुड टच का अर्थ होता है, बच्चों ध्यान रखना, गुड टच माने एक पॉजिटिव स्पर्श, कि आपकी बॉडी को कोई बच्चा छू रहा है या कोई बड़ा व्यक्ति छू रहा है, तो कहाँ पर छूना उसका गुड टच है और कहाँ पर छूना बैड टच है, ये बड़ा ध्यान देने की बात है। मेरे नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों, यदि आपने इसको समझ लिया और माता-पिता भी इस गुड टच और बैड टच को अपने बच्चों को समझाएं, गलत स्पर्श और सही स्पर्श, right touch and wrong touch. यदि कोई लड़का आपके ऐसे अंग को छूता है, जैसे लड़का लड़का ही को पहले बिगाड़ता है, क्योंकि हम लोग लड़कियों को तो खेलने नहीं देते हैं लड़कों के साथ में जब थोड़े बड़े हो जाते हैं, लेकिन लड़के लड़के को ही बिगाड़ते हैं। उसका कारण ये है कि आप खेल रहे हैं तो वो आपके सूसू वाली जगह को वो टच कर रहा है, कोई उसके साथ छेड़छाड़ कर रहा है, तो आप सावधान हो जाना मेरे बच्चों। आप ऐसा करना कोई करता है तो आपको मना करना है।
चीखना है, चिल्लाना है, अपने माता-पिता को बताना है। और ऐसी जो बालिकाएँ हैं नन्ही मुन्नी, यदि कोई औरत, कोई लड़की तुम्हें कोई ऐसा खेल सिखाती है जो तुम्हारी पेशाब करने वाले जगह को छूता है, उसको छेड़ता है और उसमें उंगली करने की गंदी हरकत सिखाता है, या फिर तुम्हारे ब्रेस्ट को कोई छूने की कोशिश करता है, चाहे वो लड़की ही क्यों ना हो, तुम्हारी सहेली ही क्यों ना हो, है ना, चाहे तुम्हारा वो बॉयफ्रेंड हो या गर्लफ्रेंड हो, कोई भी हो, अगर वो ऐसा करता है तो ये रॉन्ग टच बैड टच में आएगा। आप इसके लिए तुरंत उसे मना करिए और नहीं मानता है आप चीखिए, चिल्लाइए, उसकी शिकायत अपने माता-पिता से करें और ऐसे लोगों से बच के रहें। कभी-कभी क्या होता है, हमारे लड़का लड़की शादी ब्याह में जाते हैं और शादी ब्याह में उनके लिए ऐसी औरतें, ऐसी लड़कियां मिलती हैं और साथ में लेटते हैं कि बिस्तर में लड़कियां लड़कियों के लिए इसी तरीके का बैड टच सिखाते हैं। इस बैड टच से बचो, क्योंकि इससे अगर नहीं बचोगे तो तुम्हारा मोरल पतन हो जाएगा, नैतिक पतन हो जाएगा। तुम्हारा ध्यान फिर इस बैड टच में, इस बैड टच को, ये बैड टच कब गुड टच होता है ये मैं आगे की वीडियो में बताऊंगा। तो मेरे नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों, बालक बालिकाओं, इस पे ध्यान दीजिए। यदि कोई भी लड़का, कोई भी लड़की, कोई भी आदमी, कोई भी औरत आपके अंग के पार्ट को, दो पार्ट्स को वो ना छुए, एक तो ये छाती वाला हिस्सा और एक जो है मूत्रेंद्रिय माने शुशु वाला हिस्सा, अगर इनको कोई टच करता है, छेड़छाड़ करता है या वो आपको सिखाने की कोशिश करता है, तो समझो वो तुम्हें बिगाड़ रहा है, तुम्हारा सत्यानाश करने के लिए। क्योंकि अभी तुम्हारे विकास की उम्र है, शरीर की ऊर्जा को वो निकालने की छेड़छाड़ कोशिश कर रहा है। अभी तुम्हारा इकट्ठा करना है तुम्हें अपनी ब्रह्मचर्य की शक्ति को, एनर्जी को, ताकि तुम्हारे शरीर का, ताकि तुम्हारे मन का, ताकि तुम्हारी बुद्धि का, ताकि तुम्हारे नेत्रों का, ताकि तुम्हारी याददाश्त का एक बेहतर निर्माण हो। यदि तुम बचपन में ही इस बैड टच में एंजॉय करने लगोगे तो ना तो तुम अच्छे पहलवान बन पाओगे, ना तुम क्रिकेटर बन पाओगे, ना तुम सिंगर बन पाओगे, ना डांसर बन पाओगे, क्योंकि इसी एनर्जी का, काम ऊर्जा का, सेक्सुअल एनर्जी का ही तो परिणाम हमारा जीवन है और हम हैं इसी के सपोर्ट से हम अपने एम को प्राप्त हो सकते हैं, लक्ष्य को प्राप्त हो सकते हैं। तो मेरे बहन भाइयों, माता पिता जो हैं इस वीडियो को अपने बच्चों तक पहुंचाएं। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अपने लड़का लड़की को कभी किसी नातेदार औरत आदमी के साथ में मत उसको सुलाइएगा, क्योंकि वो बहुत सारे दुर्गुण सिखाते हैं। निन्यानवे परसेंट वो चिपक के सोते हैं, एक टच होता है उसका, एक फीलिंग आती है निकल के। ये बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हैं जीवन में जुड़े हुए, आपको अपने अनुभव उनको बांटने हैं और ये वीडियो दिखाइए। आओ, माँ अपनी बेटी, बेटी को अपने आसपास से लिटाए और पिता अपने बेटे को आसपास से लिटाए, ताकि उनकी हरकतों का पता चलता रहे। बच्चों, मोबाइल का कम से कम इस्तेमाल करिएगा। इसके प्रयोग और प्रभाव इफ़ेक्ट पे मैं बाद में बोलूँगा। ओ।